हेलो फ्रेंड्स, आज हम जो partnership accounting for partnership fundamental के हम ऐसे क्वेश्चंस करेंगे जो हमारे असर्टेंस और रीजंस बेस्ड क्वेश्चंस हैं, जो हमारे एक न्यू पैटर्न के क्वेश्चंस हैं। और अभी एलडी जो एग्जाम हुआ था उसमें से 10 मार्क्स के क्वेश्चंस ऐसे ही असर्टेंस और रीजन बेस्ड के क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो उन्हीं पे ही हम आज क्या करेंगे, अपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। तो एक तरीके की एक बिल्कुल न्यू पैटर्न है जो सीबीएसई लेकर के आई है और इस पे से उम्मीद है कि आप लोगों के कम से कम अकाउंटेंसी में 10 से 12 मार्क्स के क्वेश्चंस इस बेसिस पे ऐसे टाइप्स के क्वेश्चंस आए जाए आएँगे और पूछे जाएँगे। तो हमें इन क्वेश्चंस पे स्पेशल फोकस करना है क्योंकि 10 से 12 मार्क्स कम नहीं रहते हैं और hundred and hundred one percent ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। आज का दिन है 6 फरवरी, आज की ये क्लास हो रही है। आज नोट डाउन कर लेना और जिस दिन एग्जाम दे करके आओ तब उस दिन आप बता देना सर ऐसे क्वेश्चंस आए थे या नहीं आए थे। चैलेंज के साथ मैं कह रहा हूं कि ऐसे क्वेश्चंस आपके पेपर में मिलेंगे देखने को, क्योंकि एक न्यू पैटर्न ऐड किया गया है जिसके बेसिस पे मतलब कि पेपर भी कंडक्ट कौन करा रहा है, सीबीएसई, और सीबीएसई के सिलेबस में भी है, तो ये क्वेश्चन जरूर hundred and hundred one percent पूछे जाएंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं विद फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। असर्टेन में क्या बोला गया है, देखो, a partnership firm is separate and distinct, अलग है एंटिटी फ्रॉम पार्टनर से। ठीक है भाई, दोनों partnership फर्म और पार्टनर दोनों क्या है, अलग अलग है, from the view point of accounting, accounting के हिसाब से। ओके भाई, सही बात है। रीजन क्या दिया गया है इसका, as per business entity concept, business entity concept के according business transactions are recorded from the view point of firm. जो बिजनेस में ट्रांजैक्शंस लिखे जाते हैं वो किस पॉइंट ऑफ व्यू से लिखे जाते हैं, फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखे जाते हैं। Hence it is separate and distinct entity from the partners from the view point of accounting. Accounting के हिसाब से दोनों क्या है, अलग अलग है। In context of about two statement, ये दो स्टेटमेंट है, which of the following is the correct. तो भाई ए करेक्ट है, ए का रीजन उसने दिया है according to business entity concept में दोनों अलग अलग माने गए हैं, तो कौन सा सही है, ए सही है, आर सही है, दोनों क्या है, सही है, आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए की। तो both A and R are correct but R does not correct explanation of A. Both A and R incorrect है, ए करेक्ट है बट आर इनकरेक्ट है। तो इसका आंसर क्या है, दोनों ही सही है, ये स्टेटमेंट सही है और इसका रीजन जो दिया है ये भी स्टेटमेंट सही है, तो हम कहेंगे ए और आर दोनों सही है और उसका आर कलेक्ट करेक्टली एक्सप्लेनेशन है किसका, ए का। आर क्या है, सही एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है ए का। क्लियर है बात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, A partnership firm can have maximum 50 members. Partnership firm can have maximum 50 members, ठीक है बात भाई, लेकिन ये हमें कहाँ बताया गया है कि जो Partnership है उसमें कम से कम मैक्सिमम 50 मेंबर्स होते हैं। Maximum limit of partnership is been is prescribed in Partnership Act 1932। क्या ये Partnership एक्ट 32 में बताया है? नहीं भाई, ये चीज कौन बताती है? Company act. कौन बताती है? Company act. लेकिन कंपनी एक्ट में 2013 में पहले बताया गया था 100 मेंबर्स होते हैं मैक्सिमम, लेकिन 2014 में जब रूल चेंज किया गया इसका, उसमें बोल दिया गया है कि मैक्सिमम कितने मेंबर्स होंगे, 50 मेंबर्स होंगे Partnership फर्म के। तो अब देखते हैं इसमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है। Both A and R correct है, आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन ए की भाई हो ही नहीं सकता क्योंकि आर तो खुद अपने आप में क्या है, गलत है। Both A and R correct है, भाई आर ही गलत है तो आर तो ये सेकंड होगा ही नहीं। ओनली ए इज करेक्ट। आगे क्या बोला है, both A and R is wrong, भाई ये तो गलत बात है, तो आंसर क्या होगा, इसमें से केवल एक ही सही है। कौन सा? Partnership फर्म के मैक्सिमम पार्टनर्स कितने होते हैं, 50 पार्टनर्स होते हैं। क्लियर है बात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, partners are principals but not the agents of other partner. Partners principal है लेकिन दूसरों के लिए एजेंट्स नहीं है। भाई ये तो क्या बात हुई, रीजन क्या दिया गया है इसका, रीजन क्या दिया गया है, पार्टनर्स आर प्रिंसिपल, जो पार्टनर्स है वो प्रिंसिपल है as well as agents of other partner. Partner principals भी है और एजेंट्स भी है। भाई पहली स्टेटमेंट देखो क्या बोला, partners are principals but not agents, भाई ये बात तो गलत है, तो इसका मतलब गलत है, तो इसका मतलब कहने का मतलब जब हमारी पहली स्टेटमेंट ही गलत होगी तो इसका मतलब हमारा ऑप्शन, तो इसका मतलब कि हमारा पहला तो गलत है, तो इसका मतलब कि both A and R true click करने के लिए आंसर, मतलब ये तो होगा ही नहीं, दोनों ए और आर सही गलत है भाई ठीक है, ए एंड आर गलत है, ए फॉल्स है बट आर ट्रू है, तो इसका मतलब ए फॉल्स है, ये बात तो सही है। अब बात आती है दूसरा option, partners are principal as well as agent, जो पार्टनर्स है वो प्रिंसिपल भी होते हैं एज वेल एज एजेंट्स भी होते हैं, तो इसका मतलब नीचे वाला सही है क्योंकि हमें पता है पार्टनर्स अपने काम करता है एज ए प्रिंसिपल भी और एज ए एजेंट भी, तो इसका मतलब ए गलत है और आर सही है, तो D is the right answer, A और आर दोनों गलत नहीं है। क्लियर है बात। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन देखो क्या बोला है, क्या बोला है देखो, when profit sharing ratio is agreed amongst the partner they will share the loss also in same ratio. अगर partnership profit sharing ratio agree हो गया पार्टनर्स के बीच में तो लॉस भी उसी रेशियो में बांटा जाएगा, तो ये बात तो बिल्कुल सही है।
Although in definition of partnership given in Partnership Act is stated that the profit will be shared, profit included loss, ये बात भी सही है क्योंकि Partnership एक्ट में ये बताया गया है कि पार्टनर्स में जो भी प्रॉफिट होगा चाहे लॉस हो वो दोनों उसी रेशियो में बांटा जाएगा जिस रेशियो में डिसाइड किया गया है उसमें। तो इसका मतलब दोनों स्टेटमेंट सही है। अब हमें पूरे ऑप्शन देखने की जरूरत नहीं है भाई, ये ऑप्शन भी सही है, ये ऑप्शन भी सही है, और Partnership एक्ट में बताया है कि ये चीज, तो इसका मतलब इसका एक्सप्लेनेशन भी सही है। तो इसका मतलब ए और आर दोनों सही है, आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है किसकी, ए की। क्लियर है बात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फिफ्थ क्या बोला है, a minor can not be admitted in a firm as a partner. जो माइनर है, माइनर एडमिट नहीं हो सकता फर्म में एज ए पार्टनर। ठीक है बात भाई। A minor can participate in the profit of a firm, जो माइनर है वो प्रॉफिट में पार्टिसिपेट करेगा फर्म में। तो इसका मतलब दोनों स्टेटमेंट सही है। क्या है, दोनों स्टेटमेंट सही है। तो इसका मतलब कि ascertain A is correct, R गलत, गलत है बात भाई। Both A and R are correct, ये हो सकता है, आगे देखेंगे क्या बोला है भाई। A is wrong but R is correct, ये गलत है भाई। Both A and R is wrong, गलत है बात। तो वो आंसर क्या होगा हमारा, दोनों चीज सही है, तो both A and R ascertain और रीजन दोनों क्या है, सही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोला है देखो, when a clause in partnership deed, when a clause in partnership deed different from previous Partnership Act 1932, clause in partnership deed will be applicable. ठीक है बात भाई। उसके बाद क्या बोला है, provision for of Partnership Act 1932 will be applicable only when the partners have not agreed on a matter. जब Partnership 1932 में जो हमारे प्रोविजन है, कौन से Partnership एक्ट 1932 में, वो तब अप्लीकेबल होंगे जब पार्टनर्स ने जो एग्री किया है उस पे वो डिसाइड नहीं होते हैं तब, मतलब उन पे एग्री नहीं हुए हैं तब। तो इसका मतलब दोनों स्टेटमेंट सही है और जो ये एक्सप्लेनेशन दिया है ये इसका एक्सप्लेनेशन बिल्कुल सही है। तो इसका मतलब ए एंड आर ट्रू है बट नॉट करेक्ट एक्सप्लेनेशन। भाई एक्सप्लेनेशन तो बिल्कुल सही है ना। A and R true, R is correct explanation of, तो हमारा B is the right answer. तो बाकी का ऑप्शन देखने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट सेवंथ क्वेश्चन में क्या बोला है, partnership may be conducted on the basis of written, oral and all the partners should contribute capital in the firm. भाई Partnership ओरल में भी हो सकती है, रिटर्न में भी हो सकता है, और हर पार्टनर को पैसा लगाना पड़ेगा फर्म में। लेकिन क्या बात बोला है, रीजन क्या बोला है, it is necessary that written agreement exist and the business may be conducted on by all any of them acting for all. तो ये क्या बोल दिया भाई, ये नेसेसरी है कि रिटर्न में एग्रीमेंट होना चाहिए। तो भैया ऐसा कही है रिटर्न में एग्रीमेंट होना चाहिए, ऐसा तो कहीं है नहीं। तो इसका मतलब ये तो गलत है। उसके बाद हमारा बोला गया था सेवंथ में क्या बोला गया है, रिटर्न, और ऐसा कहा लिखा है कि हर पार्टनर्स कैपिटल लगाएगा, तो इसका मतलब दोनों स्टेटमेंट हमारी गलत हो गई, तो और कुछ देखने को बचा ही नहीं। तो इसमें देख लेंगे ए और आर करेक्ट है, ये तो है ही नहीं, ए आर करेक्ट है, ये भी नहीं है, आर करेक्ट है, गलत है, both A and R is wrong, तो D is the right answer. Clear है बात। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलो, एट्थ क्या बोला है, fix capital of partner, fixed capital account of partner always shows credit balance even when they firm suffer loss every after every losses year after year. भाई ये बात बोल दिया है इसने, तो हम मतलब हमेशा ही क्रेडिट बैलेंस शो करेगा, ऐसा हो सकता है क्या? Current account partners are maintain under the fluctuating capital method. भाई करंट अकाउंट मेंटेन किया जाता है, बनाया जाता है कब? फ्लक्चुएटिंग मेथड में। अच्छा भाई फ्लक्चुएटिंग में बनाया जाता है, फिक्स्ड में बनाया जाता है, तो इसका मतलब आर तो हमारा गलत हो गया। एक्सप्लेनेशन की तो छोड़ो, आर गलत हो गया, लेकिन ए सही है फिक्स कैपिटल में, क्योंकि कैपिटल का बैलेंस आएगा तो हमेशा क्रेडिट बैलेंस शो करेगा, चाहे बिजनेस लॉस में चल रहा हो चाहे वो फायदे में चल रहा हो। तो इसका मतलब ओनली ए ही सही है, तो इसका मतलब ए और आर ट्रू है, बट are तो गलत है। ए और आर ट्रू है, ये भी गलत है। ए और आर गलत है, ये तो गलत बात है भाई, ओनली ए इज ट्रू, तो राइट आंसर क्या होगा, D is the right answer. Ninth question क्या बोला है देखो, Preeti Riya Sarita are partner, भाई है तीनों पार्टनर हो गए होंगे। A partnership deed Preeti is to be allowed salary, partnership deed में अलाउ कर रहे हैं सैलरी आठ हजार पर मंथ देना है। Riya and Siya also deemed same salary, Riya और सिया को भी सरिता को भी सेम सैलरी दी जाएगी। Salary to Riya and Sarita is to be allowed, क्या रिया को और सरिता को क्या दी जाएगी, सैलरी दी जाएगी। In absence of mention of salary to Riya and Sarita in partnership, in partnership deed salary to Riya and Sarita are not to be allowed. क्या ये बात सही है? भाई सही है। भाई क्या बोला है कि लेकिन partnership डीड में बोला है आठ हजार रुपए सैलरी दी जाएगी प्रीति को, लेकिन यहाँ तो रिया और सरिता भी मांग रही है, तो इसका मतलब ये तो गलत होगी। In absence of partnership deed, अगर partnership डीड में मेंशन नहीं है तो रिया और सरिता को कोई सैलरी नहीं दी जाएगी, तो ये बात सही है। इसका मतलब कौन सा सही है, बिल्कुल आर सही है और ए गलत है, तो इसका मतलब आंसर क्या होगा इसमें, ए और आर करेक्ट है, गलत बात है भाई। ए और आर गलत है, गलत है। ए गलत है, गलत है, सही नहीं है, क्योंकि आर इज करेक्ट, इसमें आर क्या है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट टेंथ क्वेश्चन क्या बोला है, A B C are partner as per partnership deed A is allowed. आप Partnership डीड के अकॉर्डिंग ए को सैलरी दी जाएगी दस हजार रुपए per month. B and C deemed same salary, B और सी भी चाहते हैं कि सेम सैलरी मिले। It was agreed among them that the salary to all partners is to be allowed five thousand per month. ये डिसाइड हो गया कि हर मंथ पांच में फाइव थाउजेंड पर मंथ सैलरी दी जाएगी। क्लियर है बात। उसके बाद क्या बोला है, in absence of mention in partnership deed salary are not to be allowed to them. Partnership deed जब साइलेंट है तो इसका मतलब कोई भी सैलरी नहीं दी जाएगी। इसका मतलब जब उन्होंने डिसाइड कर लिया तो Partnership डीड की बात कहाँ से आ गई, जब उन्होंने एग्री हो गए कि सेम रेट से क्या मिलेगा वो मिलेगा, तो इसका मतलब Partnership डीड का तो कुछ बचा ही नहीं। तो इसमें मतलब कौन सही है, ओनली क्या चीज सही होगा, ओनली ए सही है। तो ए और आर कल सही है, गलत है बात। ए और आर सही है, गलत है बात। Only A is correct, only R is correct, correct. R तो गलत है, हमारा सही कौन सा है, ए इज करेक्ट। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, C is the right answer. Next question देखो हमारा क्या है, rent payable to a partner, rent payable to partner is debited to profit and loss account and not debited to profit and loss appropriation account. Rent देना था और उसको हमने लिख दिया प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, किसमें नहीं लिखा, मतलब डेबिट नहीं किया profit and loss appropriation account में। सही बात है भाई। भाई रेंट को हम कहाँ लिखते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, profit and loss appropriation account में क्यों लिखेंगे? Rent payable to partner is charge against the profit, जो रेंट पेबल है वो against charge against the profit है। सही बात है भाई, बिल्कुल। Not appropriation of profit hence is debited to profit and loss account. भाई इसका मतलब दोनों सही है, दोनों सही है और इसकी एक्सप्लेनेशन ये बिल्कुल सही दिया है, क्योंकि इसलिए नहीं लिखा क्योंकि रेंट हमारा है क्या है, चार्ज अगेंस्ट द प्रॉफिट होता है, तो उसको हम कहाँ पे लिखते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। इसका मतलब ए और आर सही है, आर नोट, भाई नोट आ गया तो इसका मतलब कहाँ है, ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए की, तो इसका मतलब B is the right answer. C और डी को तो देखने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है देखो, in absence of partnership deed, in absence of partnership deed interest on loan by partner is not allowed. भाई अगर Partnership डीड मतलब साइलेंट है तो लोन नहीं दिया जाएगा। लोन तो दिया जाता है किस रेट से, इंटरेस्ट पे 6% की रेट से। Ganesh a partner in a firm give loan 10 lakh to a firm without an agreement, the rate of interest, interest on loan by the Ganesh will be allowed 6%। भाई बिल्कुल सही बात है, ए गलत है, बी रीजन इसका बिल्कुल सही दिया है, तो ट्वेल्थ का आंसर क्या होगा, केवल आर सही है बाकी गलत है, तो इसका मतलब ए और आर गलत है, सही है गलत है भाई, ए सही है गलत है भाई, आर सही है, बोथ ए एंड आर गलत है, तो इसका मतलब सही आंसर क्या होगा, C will be the right answer. Clear है बात। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला देखो, A B C were partners, A B C क्या है, पार्टनर्स है फर्म में, partners B give a loan of 10 lakh to firm without an agreement rate of interest. At the end of year all partners agree to allow loan interest on loan by B 9%। सभी पार्टनर एग्री हो गए कितने रेट से इंटरेस्ट दिया जाएगा, 9% की रेट से इंटरेस्ट दिया जाएगा। ठीक है बात भाई। आगे क्या बोला है उसने, In absence of partnership deed provision, Partnership Act 1932, the interest on loan B should be allowed 6%, not 9%. ये तो गलत बात है, एक बार आपने जबान दे दी उसके बाद आप मुकर गए, तो ये तो गलत बात है। तो इसका मतलब ए बिल्कुल सही है और आर और आर का रीजन बिल्कुल गलत है, तो ये तो होगा ही नहीं। तो सही कौन सा है, केवल only A is the correct answer. तो आंसर क्या होगा, answer number C will be the right. Next question क्या बोला है देखो, In case the amount drawing is not same, if drawings are made on different dates, interest on will be calculating using product method. भाई अलग-अलग निकाला है तो हम किस मेथड्स को यूज करेंगे, किसको यूज करेंगे, प्रोडक्ट मेथड को यूज करेंगे। सही बात है भाई, ये तो है ही। In such case, interest on drawing is charged for the period it is drawn by the partner. As such as average method cannot be used to ascertain the interest on drawing. भाई सही बात है और इसका रीजन भी सही है, तो इसका मतलब both A and R correct है, आगे तो कुछ देखने की जरूरत है ही नहीं, गलत तो कुछ है नहीं इसमें। नेक्स्ट 15 क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, इसका आंसर आप बताओगे। ए और बी क्या है, पार्टनर है, ठीक है बात भाई। As per partnership deed, interest on drawing is to be charged 9% per annum. Interest on drawing किस रेट से चार्ज किया जाएगा, 9% पर एनम की रेट से चार्ज किया जाएगा। A withdraw 10,000 per month at the end of month, B withdraw 10,000 per month at the end of each quarter. The firm incurred a loss, firm को लॉस हो गया, hence interest will not be charged on drawings. भाई फर्म को लॉस हो गया तो चार्ज नहीं करेंगे, तो ऐसा कौन सा बात है, ऐसी तो कोई बात है ही नहीं, तो ये तो हो नहीं सकती। Interest on drawing will be charge 9% on 1,20,000 of A and 5.5 month and B 4 point. ये बात तो बिल्कुल सही है। तो आंसर आप कमेंट में करके बताओगे। अगर ये क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे हो तो प्लीज लाइक करिएगा, शेयर करिए और subscribe the channel for no new videos. ये क्वेश्चन थे एक न्यू पैटर्न आधारित क्वेश्चंस थे, जिसमें से मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूं कि ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, पूछे जाएंगे, पूछे जाएंगे, तो मीन्स पूछे ही जाएंगे। आप देख लेना, जिस दिन आप पेपर देख करके आओ तो उस दिन बता देना सर ऐसे क्वेश्चंस आए थे या नहीं आए थे। तो आए हो तो बता देना, नहीं आए हो तो वेरी गुड, लेकिन आएंगे ही, मतलब hundred and hundred one percent ऐसे क्वेश्चंस आएंगे। और उस दिन आप कहोगे सर ऐसे क्वेश्चंस आए थे, आपने करवा दिया तो हम करके आ गए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और कमेंट में ये ज़रूर बताइए कि क्वेश्चंस आपको कैसे लगे। Thank you and have a nice day.